दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपका अपने ही चैनल में। इस वीडियो में आपको Sydney Thunder versus Perth Scorcher के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा, BBL का मुकाबला खेला जाएगा, इसको हम लोग कवर करेंगे। साथ साथ इसमें dream11 team, कुछ स्टैट्स, इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और साथ साथ GL के कैप्टन एंड वाइस कैप्टन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाते हैं, और ग्रैंड लीग के प्लेयर कौन कौन से GL में इंपॉर्टेंट प्लेयर है जो आपको GL जितवा सकते हैं। आपको 2-3 प्लेयर ऐसा मिलेंगे जो कि आप मतलब एक्सपेक्ट नहीं करे रहेंगे कि हाँ ये बंदा परफॉर्मेंस कर सकता है। चलिए इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे और बहुत सारी बातें और GL के प्लेयर्स आपको बहुत ही अच्छे तरीके से डिफाइन करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और उससे पहले हम लोग थोड़ा सा जान लें कि पर्थ स्कॉचर और सिडनी थंडर के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा, ये यहाँ पे देखिएगा 13 जनवरी 2022 को मुकाबला खेला जाएगा, यानी कि आज को मुकाबला दोपहर 1 बजे से मुकाबला स्टार्ट होने को है। पिच की बात करें तो Sydney show ground stadium Sydney में मुकाबला होगा, जो कि अभी तक का पिच की बात करें तो पिच अभी तक जितने भी कम रन स्कोर हुए हैं इसी पिचेज पे हुए हैं और इस पिच पे थोड़ा सा रन्स कम स्कोर होता है। अगर स्टार्ट अच्छा नहीं मिला, 6 ओवर में अगर स्टार्ट अच्छा नहीं मिला तो आप इस पिच पे अच्छा नहीं कर सकते हैं। चलिए हम लोग यहाँ से थोड़ा पिचेज के बारे में भी जानेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपको भी 6 ग्रैंड लीग की टीम चाहिए, 6 GL की टीम्स बिल्कुल भी फ्री चाहिए, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पर जाइए, आपको 6 ग्रैंड लीग की टीम बिल्कुल भी फ्री मिलेगी। कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में लिंक मिलेगा, आप लोग वहां पे लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो सकते हैं। सबसे पहले आप वहीं पे ज्वाइन हो जाइए। इसमें एक दो प्लेयर हर टीम में एडिट कर देंगे तो आप ग्रैंड लीग को जीत सकते हैं। चलिए यहाँ पे पिच के बारे में थोड़ा सा जानते हैं और पिचेज के जो कि T20 stats निकाले तो टोटल 31 मैचेज खेले गए हैं और जो पहले बैटिंग करते हैं वो 16 मुकाबले जीते हैं और चेज करने वाले 15 मुकाबले। तो यहाँ पे 50-50 चांसेस है कि जो पहले बैटिंग करे या फिर चेज करे। यहाँ पे हम लोग ये नहीं बोल सकते हैं कि इसका पलड़ा भारी है या पहले बैटिंग करेगा तो ये इस मुकाबला को जीतने वाला है, ऐसा हम लोग नहीं कह सकते, क्योंकि ये स्टैट जो बता रही है ये 50-50 चांसेस दोनों को बता रही है, पहले बैटिंग करने वाले को भी और सेकेंड टाइम बैटिंग करने वाले को भी। यहाँ पे इस पिच का एवरेज स्कोर आपको 149 नजर आ रहा होगा, जो कि बहुत ही आपको लो स्कोर नजर आ रहा होगा। अगर पहले टॉस जीतती है यहाँ से पर्थ स्कॉचर तो सबसे पहले बॉलिंग लेना पसंद करेंगे, क्योंकि वो चेंज करना पसंद करती है और सिडनी थंडर को आगे आने की कहेगी और उन्हें बहुत ही 150 के नीचे रोकने की कोशिश करेगी। यहाँ से पर्थ स्कॉचर ने ही हाईएस्ट रन स्कोर किया है और यहाँ से lowest run score Sydney Thunder ने ही किया है, जो कि 15 रन पे ऑल आउट हुए थे। T20 इतिहास का सबसे कम रन स्कोर इसी पिच पे बना है, 15 रन पे ऑल आउट सिडनी थंडर हुए हैं। अब बात करें थोड़ा सा स्कोरिंग पैटर्न की ओर चले तो 150 के नीचे 12 बार जा चुका है, 150 से 170 के बीच में 11 बार जा चुका है, 170 से 190 के बीच में 7 बार जा चुका है और 190 के ऊपर 1 बार जा चुका है। तो आपको यहाँ पे ये समझ में आ रहा होगा कि 150 के नीचे 12 बार जा चुका है, लेकिन आपको ये भी थोड़ा सा आ रहा होगा कि 150 से 190 के बीच में 18 बार जा चुका है। 150 से 190 के अंदर 18 बार जा चुका है, जो कि ये भी चांसेस है अगर स्टार्ट के 6 ओवर में अगर आप अच्छा करते हैं तो आप इसमें जा सकते हैं, लेकिन अगर स्टार्ट के 6 ओवर में आप अच्छा नहीं कर पाते हैं तो आप 190 को भी अचीव नहीं कर सकते। और बेटर बैटिंग परफॉर्मेंस दोनों टीमों की तरफ से पावर प्ले को जो पावर सर्ज होता है उसे बड़ा करेंगे तो यहाँ पे 190 को भी ऊपर जा सकते हैं। अब थोड़ा सा हम लोग बात करें इस स्टेडियम में कौन विकेटें ज़्यादा लेते हैं और किसने विकेटें ज़्यादा निकाली है। यहाँ पे विकेट टेकर बॉलर स्टेडियम की बात करें तो लेफ्ट आर्म फास्ट, जो कि लेफ्ट आर्म फास्ट डालते हो पहले इनिंग में 47 विकेटें, दूसरे इनिंग में 44 विकेटें। यहाँ से लेफ्ट आर्म स्पिन की बात करें तो 13 विकेटें पहले इनिंग में, 7 विकेटें दूसरे इनिंग में, जो कि लेफ्ट आर्म स्पिन ज़्यादा बॉलर्स नहीं रहते इसलिए इनका भी आंकड़ा कम है। राइट आर्म फास्ट बॉलर जो कि 160 विकेटें पहले इनिंग में और 151 विकेटें सेकेंड इनिंग में। अब उसके साथ साथ राइट आर्म स्पिन की बात करें तो राइट आर्म स्पिन 49 विकेटें पहले इनिंग में और 57 विकेटें यहाँ पे दूसरे इनिंग में। तो मतलब कि राइट आर्म स्पिन थोड़ा सा यहाँ पे दूसरे इनिंग में भारी पड़ती है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि जो ये जो पीछे थोड़ा थोड़ा बॉलिंग को सपोर्ट करती है, अगर स्टार्ट में आप अच्छे से अगर पावर प्ले में अगर आप विकेट खो देते हैं तो आप इस पर नहीं रन ज़्यादा स्कोर कर पाएंगे। अब थोड़ा सा हम लोग बात कर ले कि रिसेंट मैच जो इस पे हुए हैं वो कब कब हुए थे। सबसे पहले तो यहाँ पे 8 जनवरी का मुकाबला खेला गया था सिडनी थंडर और सिडनी सिक्सर के बीच में। यहाँ से सिडनी थंडर ने 133 रन बनाए थे और यहाँ पे सिडनी सिक्सर ने 134 रन 16 ओवर में ही बनाकर इस मैच को जीता था। 8 विकेट पेसर्स ने निकाले थे, फास्टर्स ने, और 3 विकेट यहाँ पे जो कि स्पिनर ने निकाले थे। अब उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखें तो 27 दिसंबर को मुकाबला खेला गया था, जो कि 27 दिसंबर को जो कि यहाँ देख सकते हैं ब्रिस्बेन हीट ने पहले बैटिंग करते हुए 121 रन बनाए थे और चेज करते हुए सिडनी थंडर ने 11 ओवर 4 गेंद में 124 रन बना दिए। और यहाँ पे पेसर्स ने 3 विकेट निकाले और स्पिनर्स ने भी 3 विकेट निकाले। मतलब ओवरऑल बात करें तो ये जो पिच है थोड़ी सी स्लो है, स्टार्ट आपको अच्छा ले जाना पड़ेगा तभी आप इस पे रन स्कोर कर सकते हैं। चलिए हम लोग थोड़ा सा दोनों टीमों की तरफ से बात कर ले कि दोनों टीमों में कौन कौन से हमारी टीम में होने वाले हैं, दोनों टीमों की तरफ से कौन कौन से प्लेयर हमारी टीम में होंगे जो कि हमें ग्रैंड लीग जितवा सकते हैं, स्मॉल लीग में भी टीम्स क्रिएट कर सके। चलिए हम इसमें इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जैसे कि दोस्तों सबसे पहले हम लोग पर्थ स्कॉचर की प्लेइंग 11 की बात करें तो Cameron Bancroft, Stephen Eskinazi, Aaron Hardie, Josh Inglis, Ashton Turner, Nick Hobson, Matthew Kelly और उसके बाद यहाँ से देख सकते हैं एस्टन एगर, पीटर हज्जोगोलू, यहाँ पे Andrew Tye, Jason Behrendorff. Total आपको यहाँ पे नजर आ रहे होंगे, इतने इसके प्लेइंग 11 है पर्थ स्कॉचर के। अब थोड़ा सा हम लोग बात करें इनके रिसेंट परफॉर्मेंस की, तो रिसेंट परफॉर्मेंस में यहाँ पे देख सकते हैं कैमरन बैंक्रॉफ्ट जो कि इन्होंने अभी तक परफॉर्मेंस की बात करें तो इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से मतलब कि स्टार्ट अच्छी दी इनिंग में, लेकिन पिछले मुकाबले में ये 6 रन पे आउट हो गए थे। छोटी सी रन 160 का पीछा करते हुए, 153 रनों के पीछा करते हुए शायद ब्रिस्बेन हीट के सामने ये 6 रन पे आउट हो गए थे। अब बात कर सकते हैं इसके नाजी की, तो इसके नाजी ने पहले ही बॉल पे छक्का लगाया था, लेकिन उसके बाद ये भी थोड़ा सा सुस्त हो गए, लेकिन फिर से कमान संभाली टीम की यहाँ से 65 रनों की पारी खेलकर एरन हार्डी ने, और एरन हार्डी ने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया। और जोश इंग्लिस ने आते ही 4 गेंदों में ही 20 रन बना दिए थे और हर बॉल पे अच्छा कर रहे थे और पिछले मुकाबले में बहुत ही अच्छे स्ट्राइक रेट से खेले भी थे। अब यहाँ से बात करें एस्टन टर्नर की, तो एस्टन टर्नर को कुछ ना बैटिंग करने अच्छे तरीके से कर पा रहे हैं ना बॉलिंग कर पा रहे हैं, तो हम लोग यहाँ से एस्टन टर्नर को थोड़ा सा छोड़ कर चलें। यहाँ से निक हॉब्सन की बात करें तो टोटल हम लोग यहाँ से पर्थ स्कॉचर की बात करें तो पर्थ स्कॉचर में सबसे अच्छा अगर हीटर यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे तरीके से जोश इंग्लिस ने बहुत ही अच्छे तरीके से पारी खेली है। जोश इंग्लिस हमारी टीम में डेफिनेटली होने वाले हैं। अब बात करेंगे यहाँ से जोश इंग्लिस के साथ साथ हमारी टीम में कैमरन बैक्रॉफ्ट को पिक करके जाएंगे और यहाँ से एरन हार्डी और जोश इंग्लिस, ये 3 प्लेयर तो हमारे टीम में डेफिनेटली पर्थ स्कॉचर की तरफ से होंगे। यहाँ से देख सकते हैं कि कैमरन बैंक्रॉफ्ट को सब लोग टीम में लेने से हिचकेंगे क्योंकि पिछले मुकाबले में 6 रन बनाए थे। ये नहीं देखते हैं कि इससे पिछले मुकाबले में इन्होंने 76 रनों की पारी खेली थी। जहाँ से हम लोग कैमरन बैंक्रॉफ्ट, एरन हार्डी और जोश इंग्लिस को हम लोग पिक करने वाले हैं। अब थोड़ी सी बात करें बॉलिंग की, तो बॉलिंग यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ से हमारे टीम में जो कि यहाँ से देख सकते हैं पीटर हटजो गोलू से लेकर यहाँ से देख सकते हैं कि जैसन बैंडर, 4 बहुत ही तगड़े तगड़े बॉलर्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे होंगे। तो पीटर हटजो गोलू को छोड़कर जो कि अभी तक बहुत ही खराब मतलब कि इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है, एक भी विकेट अभी तक देख सकते हैं कि 5 मुकाबले में सिर्फ और सिर्फ एक विकेट निकाले हैं, तो हम लोग पीटर हर्जो गोलू को भी छोड़ सकते हैं। और एस्टन एगर ने भी अच्छा कुछ परफॉर्मेंस नहीं दिया है, तो हम लोग यहाँ से मैट केली को, फिर उसके बाद एंड्रयू टाई और जेसन बहंडर, इन तीनों प्लेयर को हम लोग तीनों बॉलर्स को पिक करके जाएंगे क्योंकि ये बॉलिंग पिचेज भी है, तो हम लोग यहाँ से तीनों बॉलर्स को पिक करके जाने वाले हैं। और तीनों बॉलर्स ने बहुत ही ज़्यादा उम्दा परफॉर्मेंस दिया है। देख सकते हैं पिछले मुकाबले में मतलब कि 2 विकेटें, 1 विकेटें, 3 विकेटें, मतलब ओवरऑल पिछले मुकाबले में सब लोग एंड्रयू टाई के साथ गए थे, लेकिन मैंने जेसन बहनडॉर्फ को पिक किया और इन्होंने 3 विकेटें निकाले थे। तो हम लोग यहाँ से पर्थ स्कॉचर की टीम से Cameron Bancroft, Aaron Hardie, Josh Inglis, फिर उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं Matt Kelly, Andrew Tye, Jason Behrendorff. अब हम लोग यहाँ से बात करें जो कि सिडनी थंडर की टीम, देखिए सिडनी थंडर की टीम ऐसी है अगर मारना चाहे तो रन से स्कोर 200 प्लस भी कर सकती है, अगर आउट होना चाहे तो 100 के नीचे भी ऑल आउट हो सकती है। तो हम लोग इन पे भरोसा कभी भी कर सकते हैं कि ये रन से स्कोर कर सकती है क्योंकि इनके पास हीटर है, बहुत ही अलग अलग किस्म के हीटर है। यहाँ पे बात करें तो सबसे पहले लाइनअप की, जहां से Matthew Gilkes, Alex Hales, Sam Wireman या फिर डेविड वार्नर, इन दोनों में से कोई खेल सकता है। Oliver Davies, Alex Ross, Ben Cutting, Daniel Sams, Chris Green, 8 number तक आपको इस टीम में बल्लेबाजी देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ही बहुत ही शानदार बल्लेबाजी इनके टीम में नजर आने वाली है। बॉलिंग की बात करें तो यहाँ से बेन कटिंग से लेकर उस्मान कदीर, यानी कि 6 बल्लेबाज बॉलिंग यहाँ पे नजर आने वाली है, जो कि आपको बहुत ही शानदार, ये भी टीम बहुत ही मजबूत है, जो कि 9 मुकाबले में 5 मुकाबले जीती है। अब बात करें यहाँ से पर्थ स्कॉचर की, तो पर्थ स्कॉचर 9 मुकाबले में 9 मुकाबले में यहाँ पे 7 मुकाबले पर्थ स्कॉचर जीती है। तो हम लोग यहाँ से इसकी टीम, ये टीम जो कि बहुत ही परफेक्ट टीम है, हम लोग इनमें से किसके किसके पिक करके जा सकते हैं यहाँ पे हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे देखिएगा मैथ्यू गाइक्स जो कि आपको एक नज़र आ रहे होंगे, लेकिन अभी तक इन्होंने पिछले कुछ मुकाबले की बात की तो ये जीएल के बहुत ही बड़े पिक हो सकते हैं। तो आप लोग ग्रैंड लीग पिक कीजिएगा तो आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी देकर जा सकते हैं कि पावर प्ले में अच्छे स्टार्ट आपको देकर जाएंगे। तो हम लोग यहाँ से मैथ्यू गाइक्स को पिक तो नहीं करेंगे, लेकिन आप ये ग्रैंड लीग के चॉइस नोटिस कर लो कि मैथ्यू गाइक्स परफेक्ट चॉइस होने वाले हैं। तो हम लोग इस मैच के लिए एलेक्स हेल्स को पिक करेंगे जो कि पिछले 2 मुकाबले से 0 पे आउट हुए हैं, डक पे आउट हुए हैं। तो हम लोग फिर भी यहाँ से एलेक्स हेल्स पे भरोसा करेंगे और एलेक्स हेल्स को अपनी टीम में ऐड करेंगे। और उसके बाद हम लोग यहाँ पे मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैंने मेंशन नहीं किया है जो कि इस मैच में खेलने वाले हैं डेविड वार्नर, तो डेविड वार्नर को भी अपनी टीम में जगह देंगे। एलेक्स हेल्स और डेविड वार्नर हमारी टीम में यहाँ से सिडनी थंडर की टीम से होने वाले हैं। अब उसके बाद हम लोग बात करें तो ओलियर डेविस जो कि बहुत ही हीटिंग आउट जोन से खेलते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि 63 रनों की पारी, 58 रनों की पारी, मतलब कि कभी भी अगर संभालने की टीम के कमान संभालने की बारी आती है तो यहाँ से ओलियर डेविस ही संभालते हैं और बहुत ही अच्छे स्ट्राइक रेट इनका, बहुत ही अच्छा स्ट्राइक रेट है। अब एलेक्स रॉक्स की बात करें तो एलेक्स रॉक्स भी आपको जीएल के परफेक्ट चॉइस हो सकते हैं क्योंकि ये रन्स बना पाते हैं थोड़ा सा नीचे आकर। और उसके बाद हम लोग बात करें when cutting की, तो बेन कटिंग से ऊपर डैनियल सैम्स बैटिंग करने आते हैं और बैटिंग के साथ साथ ये बॉलिंग भी कर कर जाते हैं। तो हम लोग डैनियल सैम्स को पिक करेंगे। और एलेक्स रॉक्स, देखिए एलेक्स रॉक्स और मैथ्यू गाइक्स इस टीम की तरफ से आपको बहुत ही बड़े ग्रैंड लीग के पिक हो सकते हैं, ये मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ से नाथन, और बॉलिंग की बात करें तो नाथन एमसी एंड्रयू से लेकर यहाँ पे क्रिस ग्रीन, ब्रेडन डॉगेट और उस्मान क्वादिर, इतने आपके पास बॉलर्स हैं इनके तरफ से। तो हम लोग यहाँ से 4 बॉलर्स में से किन्हें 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 लेकर जा सकते हैं मैं बता दूं। तो देखिए 4 बॉलर्स में से मैं एक ही बॉलर को पिक करूंगा जो कि अभी तक इस साल बहुत ही अच्छे फॉर्म में चले हैं, नाथन एमसी एंड्रयू, जो कि अभी तक बहुत ही परफेक्ट बॉलिंग किए हैं। अगर आपको मैं जीएल की बताऊँ तो जीएल में आप ब्रेंडन डॉगेट, फिर उसके बाद यहाँ मैथ्यू गाइक्स और एक मैंने आपको बताया एलेक्स रॉक्स, ये 3 प्लेयर आप लेकर जा सकते हैं। बाकी पर्थ स्कॉचर की टीम की तरफ से बताऊँ तो इसके नाजी बहुत ही अच्छे खेल सकते हैं क्योंकि इनका स्ट्राइक रेट बहुत ही उम्दा है। तो हम लोग इसके नाजी को आप लोग जरूर से जरूर आप लेकर जा सकते हैं, जीएल में आप इन पर रिस्क ले सकते हैं। फिर उसके बाद बात करें बॉलिंग लाइनअप की, तो बॉलिंग में तो मैंने पिक करवाया ही है, लेकिन यहाँ से एक और बैट्समैन है जो कि आपको बहुत ही अच्छा पॉइंट्स दे सकते हैं, जो कि मैंने तो पिक करवाया ही है। लेकिन अब बात करें हम लोग चलिए dream11 के ऐप पे चलते हैं, वहीं पे टीम्स क्रिएट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे विकेट कीपर ऑप्शन में मैं यहाँ से जो कि जॉस इंग्लिश को मैंने पिक किया है। और यहाँ पे बैटिंग ऑप्शन की बात करें तो David Warner, Alex Hales, Cameron Bancroft, Oliver Davies. उसके बाद यहाँ पे ऑलराउंडर ऑप्शन की बात करें तो ऑलराउंडर ऑप्शन में आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा डैनियल सैम्स, एरन हार्डी। और बॉलिंग ऑप्शन की बात करें तो जेसन बेहनड्रॉफ, और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं Andrew Tye, Nathan MC Andrews, मैट केली। देखिए हम सबसे पहले हम अपनी टीम की बात आते हैं कि स्मॉल लीग में मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन क्यों और किसे दिया। तो यहाँ पे कैप्टन मैंने डैनियल सैम्स को दिया, वाइस कैप्टन यहाँ से मैंने कैमरन बैंक्रॉफ्ट को दिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि वाइस कैप्टन आपके पास बहुत सारे चॉइस है, तो आप यहाँ पे वाइस कैप्टन एंड्रयू टाई को भी स्मॉल लीग में भी दे सकते हैं और कैप्टन यहाँ से मैंने यहाँ डैनियल सैम्स को दिया है। आपके पास चॉइस है जोश इंग्लिस, एरोन हार्डी, जो कि बहुत ही बड़े बड़े चॉइस है। सबसे पहले हम लोग जीएल के चॉइस बता दें, यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको मैच स्टार्ट होने के 20 मिनट पहले मिलेगी, वो भी टेलीग्राम चैनल पर लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग वहां से टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो सकते हैं। कमेंट बॉक्स में भी लिंक मैंने दिया है। तो हम लोग थोड़ा सा हम लोग यहाँ से देखेंगे कि जीएल के कौन कौन से प्लेयर इसमें बन सकते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जो कि Josh Inglis, David Warner, Alex Hales, Cameron Bancroft, Oliver Davies, Aaron Hardie, Daniel Sams, उसके बाद यहाँ पे देखिएगा जेसन बेहरेनडॉर्फ, एंड्रयू टाई और यहाँ पे नाथन एमसी एंड्रयू। जितने भी आपको नजर आ रहे हुए जीएल के बहुत ही बड़े प्लेयर बन सकते हैं। इसमें आप जीएल के कैप्टन वाइस कैप्टन किन्हीं को भी देकर जा सकते हैं जितने मैंने पिक करवाए हैं इतने में से। और उसके साथ साथ आपको मैंने बताया था मैथ्यू गाइक्स के साथ साथ आपको एक दो और चॉइसेज मैंने सिडनी थंडर की तरफ से बताया था, एलेक्स रॉक्स और इनके तरफ से एक जो कि बॉलिंग में भी मैंने बताया था, तो आप उनके साथ जा सकते हैं, जो कि आपके पास बहुत ही बड़े बड़े चॉइसेज कैप्टन वाइस कैप्टन के नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी ये फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगा, वो भी 20 मिनट पहले। अगर इस वीडियो में अगर एक भी परसेंट आपको कुछ भी अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को अंत तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।